आइए अब जानते हैं अधिशोषण के प्रकारों को। अधिशोषण मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, भौतिक अधिशोषण तथा रासायनिक अधिशोषण। जब किसी ठोस के पृष्ठ पर गैस के अणु दुर्बल वंडरवाल बलों के द्वारा जुड़ते हैं या संचयित होते हैं, तब इस प्रकार का अधिशोषण भौतिक अधिशोषण कहलाता है, या जिसे हम फिजिकल एड्जॉर्प्शन या फिजिसॉर्प्शन कहते हैं। दूसरी ओर जब किसी ठोस की सतह पर गैस के अणु रासायनिक बंधों के द्वारा जुड़ते हैं तो इसे हम रासायनिक अधिशोषण कहते हैं। ये रासायनिक बंध आयनिक बंध भी हो सकते हैं या फिर सहसंयोजक बंध के भी हो सकते हैं। यहाँ पर हम देखें कि जो रासायनिक अधिशोषण होते हैं वो इनमें उच्च सक्रियण ऊर्जा की आवश्यकता होती है। सक्रियण ऊर्जा वह न्यूनतम ऊर्जा है जो क्रियाकारकों को उत्पाद में परिवर्तित होने के लिए आवश्यक होती है। इसीलिए जो रासायनिक अधिशोषण होता है उसे हम सक्रिय अधिशोषण भी कहते हैं, क्योंकि इसके लिए उच्च ताप आवश्यक होता है। यहाँ पर कभी-कभी देखा जाता है कि भौतिक अधिशोषण और रासायनिक अधिशोषण साथ-साथ होते हैं और ये बता पाना मुश्किल हो जाता है कि अधिशोषण भौतिक प्रकार का है या फिर रासायनिक प्रकार का है। कभी-कभी कम तापमान पर होने वाला जो भौतिक अधिशोषण है वो तापमान बढ़ा देने पर रासायनिक अधिशोषण में परिवर्तित हो जाता है। उदाहरण के लिए यदि हम निकल धातु पर हाइड्रोजन के अधिशोषण का को देखें तो जब तापमान कम होता है तो हाइड्रोजन के अणु निकल धातु की सतह पर वंड, दुर्बल वंडरवाल बलों के द्वारा संचयित होते हैं, यानी कि ये भौतिक प्रकार का अधिशोषण होता है। लेकिन जैसे जैसे तापमान बढ़ाया जाता है, गैस जो हाइड्रोजन गैस के अणु हैं वो परमाणुओं में परिवर्तित होते हैं और उसके बाद ये रासायनिक आबंधों के द्वारा निकल धातु के साथ जुड़ जाते हैं, यानी कि जो भौतिक अधिशोषण है वह रासायनिक अधिशोषण में परिवर्तित हो जाता है। तो आइए अब जानते हैं हम भौतिक अधिशोषण तथा रासायनिक अधिशोषण की मुख्य लक्षणों को। सबसे पहले हम देखते हैं भौतिक अधिशोषण। भौतिक अधिशोषण में का जो मुख्य लक्षण ये है कि इनमें विशिष्टता की कमी होती है, ये स्पेसिफिक नहीं होते। इसका मतलब ये हुआ कि जो कोई भी ठोस या अधिशोषक की जो सतह होती है वो किसी खास गैस के लिए स्पेसिफिक या प्राथमिकता प्रदान नहीं करती, क्योंकि जो यहाँ पर बनने वाला बंध होता है वो दुर्बल वंडरवाल बल होता है और दुर्बल वंडरवाल बल जो होते हैं वो किसी भी गैस के द्वारा, किसी भी सतह से के द्वारा बन सकते हैं। दूसरा और यदि हम देखें भौतिक अधिशोषण में तो तापमान, यदि तापमान निम्न होता है तो यह भौतिक अधिशोषण के लिए सहायक होता है। निम्न ताप पर जो गैस के अणु हैं, हम जानते हैं गैस के अणु इधर-उधर संचरित करते रहते हैं, तो जब तापमान कम होता है तो ये गैस के अणु ठोस की सतह पर आकर आसानी से संचित हो जाते हैं, है? लेकिन जैसे जैसे ताप बढ़ाया जाता है तो ये गैस के अणु वापस वितरित होने लगते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो कम तापमान है वह भौतिक अधिशोषण के लिए सहायक होता है। इसी तरह से आपने उदाहरण देखा होगा, जैसे ठंड के दिनों में जो हमारी ग्लास खिड़कियों पर लगे हुए जो ग्लास होते हैं उन पर पानी की बूंदें जमा हो जाती हैं, एक धुंध सा जमा रहता है, लेकिन गर्मी के दिनों में ये दिखाई नहीं देता, क्योंकि तम, कम तापमान पर जो जल की बूंदें हैं वहाँ पर अधिशोषित हो जाती हैं। दूसरी ओर जो और इसकी लक्षण है वो है उत्क्रमणीयता। भौतिक अधिशोषण जो होते हैं वह उत्क्रमणीय प्रकृति के होते हैं, यानी कि जब तापमान कम होता है तब ये ठोस की सरफेस पर संचित रहते हैं, लेकिन जैसे जैसे तापमान बढ़ाया जाता है इनका में डिसॉर्प्शन की प्रक्रिया होने लगती है, यानी कि जब डेल्टा एच का मान नेगेटिव होता है तब अधिशोषण की प्रक्रिया होती है, और यदि डेल्टा एच का मान पॉजिटिव हो जाए तो विशोषण की प्रक्रिया होने लगती है। लेकिन यदि यहाँ पर दाब बढ़ा दिया जाए, दाब बढ़ा देने पर अधिशोषण की, भौतिक अधिशोषण की जो आ, मात्रा है उसमें बढ़ोतरी हो जाती है, क्योंकि ला शातेलिए के नियम के अनुसार हम जानते हैं कि दाब बढ़ाने पर इसमें आयतन में कमी आएगी और इस वजह से भौतिक अधिशोषण की मात्रा बढ़ जाती है। अन्य उदाहरण यदि हम देखें तो लक्षण में हम देखते हैं कि जो भौतिक अधिशोषण है वह अधिशोष्य की प्रकृति पर भी निर्भर करता है। प्रायः देखा जाता है कि ऐसी गैसें जिनके लिए क्रांतिक ताप का मान उच्च होता है वो गैसें आसानी से द्रवीभूत हो जाती हैं और ऐसी गैसों का अधिशोषण भी किसी भौतिक अधिशोषण ठोस की सतह पर अधिक होता है।
यहाँ पर हम बताएं कि क्रांतिक ताप किसी भी गैस के लिए वह निश्चित तापमान होता है जिसके ऊपर हम चाहे कितना भी दाब लगा लें उसे द्रवित नहीं कर सकते। तो इसलिए जिन गैसों का क्रांतिक ताप अधिक होता है वो आसानी से द्रवीभूत हो जाती हैं और जो आसानी से द्रवीभूत हो जाती हैं उनका अधिशोषण भी अधिक होता है, क्योंकि जहाँ पर देखा गया है कि क्रांतिक ताप के निकट जो गैसों, जो गैस और ठोस स्थूल के मध्य जो वंडरवॉल बल बनते हैं उनकी प्रबलता अधिक होती है। यहाँ पर हम कुछ गैसों और उनके अधिशोषण की मात्रा को देखें तो यदि हम सल्फर, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सल्फर डाइऑक्साइड है ना, जिसका क्रांतिक ताप का मान होता है 430 केल्विन और उसके अधिशोषण की मात्रा जो एमएल में है वो होती है 380। दूसरी ओर अमोनिया का आप देखें तो इसका जो क्रांतिक ताप है वो है 406। तो जैसे आप देख रहे हैं कि क्योंकि इसके क्रांतिक ताप का मान कम हो गया तो यहाँ पर इसकी अधिशोषण की मात्रा भी केवल 180 ml रह जाती है। इसी तरह से आप देखें कार्बन डाइऑक्साइड के क्रांतिक ताप का मान है 304 और इसके अधिशोषण की मात्रा है केवल 48 ml। Methane जिसके क्रांतिक ताप का मान है 190 और इसके अधिशोषण की मात्रा केवल 16.2 ml रह जाती है। इसी तरह से हम नाइट्रोजन जिसके क्रांतिक ताप का मान है 126 और इसके अधिशोषण की मात्रा, अधिशोषण की मात्रा जो ml में है वो केवल 8 ml है और सबसे कम आपको दिखाई दे रहा है हाइड्रोजन जो कि जिसके क्रांतिक ताप का मान है 33 केल्विन और इसके अधिशोषण की मात्रा होती है केवल 4.5 ml। तो आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे क्रांतिक ताप का मान कम होता जा रहा है इनके अधिशोषण की मात्रा भी कम होती जा रही है। तो ये है भौतिक अधिशोषण के प्रमुख लक्षण। अब हम देखते हैं रासायनिक अधिशोषण के लक्षणों को। तो रासायनिक अधिशोषण में हम देखें तो रासायनिक अधिशोषण में विशिष्टता पाई जाती है, यानी कि किसी ठोस सरफेस पर किसी गैस का अधिशोषण तभी संभव होगा जब उनके बीच रासायनिक बंध बनने की संभावना होगी। क्योंकि आप देखें कि जैसे सिल्वर हुआ, गोल्ड हुआ या प्लेटिनम हुआ, इनके ऊपर ऑक्सीजन गैस का अधिशोषण तभी संभव हो पाता है जब इनके बीच ऑक्साइड का निर्माण होता है। इसी तरह से हम देखें कि जो निकल धातु है, है ना, उस पर हाइड्रोजन गैस तभी अधिशोषित होती है या रासायनिक रूप से अधिशोषित होती है जब उनके बीच हाइड्राइडों का निर्माण, धातु हाइड्राइड का निर्माण हो जाता है। तो हम देखते हैं कि जो रासायनिक अधिशोषण है स्पेसिफिक होते हैं, वे तभी बनते हैं या जबकि अधिशोषण की सतह पर उपस्थित कणों तथा गैस के अणुओं के मध्य रासायनिक बंध बनने की संभावना होती है। इसी तरह से हम देखें तापमान, रासायनिक अधिशोषण के लिए उच्च तापमान की आवश्यकता होती है, क्योंकि हमने पहले ही देखा कि एक्टिवेशन एनर्जी तक ये तभी अधिशोषण संपन्न हो जाएगा जबकि अणुओं को एक्टिवेशन एनर्जी प्राप्त हो पाएगी और इसके लिए उच्च तापमान आवश्यक होता है। दूसरा अभिलक्षण जो रासायनिक अधिशोषण का है वह है अनुत्क्रमणीयता। रासायनिक अधिशोषण अनुत्क्रमणीय प्रकृति के होते हैं, क्योंकि यहाँ पर जब रासायनिक अधिशोषण होता है तो वहाँ पर हमने देखा सरफेस के अणु तथा गैस के जो अधिशोष्य के अणुओं के बीच रासायनिक यौगिक बन जाते हैं और रासायनिक यौगिक बनने के बाद इनका जो डिसॉर्प्शन है वो नहीं हो पाता और इसलिए हम कहेंगे कि जो रासायनिक अधिशोषण है वो अनुत्क्रमणीय प्रकृति के होते हैं। तो ये है भौतिक तथा रासायनिक अधिशोषण के प्रमुख अभिलक्षण।
इस तरह हम भौतिक एवं रासायनिक अधिशोषण में निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर तुलना कर सकते हैं। भौतिक अधिशोषण वैन डर वाल्स बलों के कारण उत्पन्न होता है, जबकि रासायनिक अधिशोषण रासायनिक बंध बनने के कारण होता है। भौतिक अधिशोषण प्रकृति में विशिष्ट नहीं है, जबकि रासायनिक अधिशोषण प्रकृति में अति विशिष्ट होता है। भौतिक अधिशोषण प्रकृति में उत्क्रमणीय है, जबकि रासायनिक अधिशोषण अनियमित और अनुत्क्रमणीय प्रकृति का होता है। भौतिक अधिशोषण गैस की प्रकृति पर निर्भर करता है। अधिक आसानी से द्रवणीय गैसें सहजता से अधिशोषित होती हैं। रासायनिक अधिशोषण भी गैस की प्रकृति पर निर्भर करता है। वे गैसें जो अधिशोषक से क्रिया करती हैं रसोवशोषण दर्शाती हैं। भौतिक अधिशोषण में अधिशोषण की एंथैल्पी कम होती है। यह 20 से 40 किलो जूल पर मोल के बराबर होती है, जबकि रासायनिक अधिशोषण की एंथैल्पी उच्च होती है। यह 30 से 240 किलो जूल पर मोल के लगभग होती है।
भौतिक अधिशोषण के लिए निम्न ताप सहायक होता है। यह ताप बढ़ाने पर घटता है, जबकि रासायनिक अधिशोषण के लिए उच्च ताप सहायक होता है। ताप बढ़ाने पर रासायनिक अधिशोषण की मात्रा बढ़ती जाती है। भौतिक अधिशोषण में सुप्रेक्ष्य सक्रियण ऊर्जा की आवश्यकता नहीं होती है, जबकि रासायनिक अधिशोषण के लिए कभी-कभी उच्च सक्रियण ऊर्जा की आवश्यकता होती है। भौतिक अधिशोषण यह पृष्ठीय क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। यह पृष्ठीय क्षेत्रफल के बढ़ने पर बढ़ता जाता है। इसी तरह रासायनिक अधिशोषण भी पृष्ठीय क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। यह भी पृष्ठीय क्षेत्रफल के बढ़ने पर बढ़ता जाता है। भौतिक अधिशोषण उच्च दाब पर अधिशोषक के पृष्ठ पर यह बहुअणुत परतों के रूप में परिणामित होता है, जबकि रासायनिक अधिशोषण यह एकल अणु परत के रूप में फलित होता है। इस तरह हम भौतिक एवं रासायनिक अधिशोषण में मुख्य रूप से अंतर कर सकते हैं।